Loan statement सिर्फ मोबाइल ओटीपी से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ क्रोम ब्राउजर ओपन करके टाइप करना है एक्सिस बैंक सपोर्ट। ये वेबसाइट को ध्यान से देखिएगा, application dot Axis bank dot co dot in, इसी पर आपको क्लिक करना है। इसका यूआरएल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करेंगे ये पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर ऊपर इंस्टा सर्विस जहाँ पर लिखा है वहाँ पर क्लिक करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लोन सर्विस का एक बटन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है। इस ट्रिक से आप दूसरे का स्टेटमेंट भी डाउनलोड कर सकते हैं, दूसरे के लिए भी स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर Loan statement जहाँ पे लिखा है वहाँ पर कहीं पर भी एक जगह क्लिक कर लीजिए। जो लोग एक्सिस बैंक की इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल ऐप यूज़ नहीं करते हैं उनके लिए बेस्ट ट्रिक है। अब यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप करके कंटिन्यू करना है। अगर रजिस्टर मोबाइल नंबर एक्टिव नहीं है तो आप ईमेल ओटीपी से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मोबाइल नंबर ईमेल पर दोनों पर ओटीपी जाता है, तो यहाँ पर ओटीपी टाइप करके आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर सेलेक्ट ड्यूरेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद कस्टम पर क्लिक करके डेट रेंज सेलेक्ट करनी है। जब से भी स्टेटमेंट चाहिए उस डेट को सेलेक्ट करना है फ्रॉम में और टू में आज की डेट। उसके बाद डाउनलोड पर ही क्लिक करना है। Loan statement बिना पीडीएफ password का डाउनलोड हो जाएगा। ईमेल करेंगे तो ईमेल पर भी आ जाएगा। अब दोस्तों नॉर्मली डाउनलोड यहाँ पर दिख जाता है। अगर आपको डाउनलोड यहाँ पर नहीं दिखता है तो आपको क्रोम ब्राउज़र की सेटिंग आपकी ठीक करनी होगी। तो क्रोम ब्राउज़र ओपन करते हैं और यहाँ पर ऊपर देखिए टॉप राइट में जहाँ पर तीन डॉट बने हैं वहाँ पर क्लिक करके पहले हम सेटिंग क्रोम की जो है सेटिंग अपनी ठीक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे देखिए, नीचे से ऊपर में सेटिंग लिखा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नोटिफिकेशन वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ से नोटिफिकेशन हमें ऑन करना है। तो अगर अलाउ नोटिफिकेशन ये ऑफ है तो इसको भी ऑन करना है आपको। और उसके बाद दो तीन और नोटिफिकेशन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ब्राउज़र का नोटिफिकेशन ये ऑन करना है, ये हो सकता है आपका ऑफ हो, कंप्लीटेड डाउनलोड ये ऑफ हो, एक्टिव डाउनलोड ये ऑफ हो, तो इन सभी को आपको तीनों को ऑन करना है, browser, completed document and active download. या फिर मोबाइल की स्क्रीन को ऐसे नीचे की तरफ पुल करते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड कंप्लीट का एक दिख रहा है हमें, इसमें लोन अकाउंट नंबर के आखिरी डिजिट है, यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ से भी हम पीडीएफ से इसको ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, शेयर करना, दूसरे की हेल्प करना। फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।